हेलो दोस्तो नमस्कार कैसे हैं आप सब स्वागत आप सभी का अच्छी टिपस योटूब चैनल में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा शुबै खली पेट पानी पीने से क्या फाइदा होता है आप इस वीडियो को सुरू से लेकर अंत तक पूरा सुनें ताकि आपको पूरी जानकरी प्राप्त उसके खली पेट कहें यानि कि शुबै बासी मुएं पानी पीने से कौन-कौन से फाइदे मिलते हैं इसके बारे में बात करेंगे हर किसी के लिए सवस्त रहने के लिए ज़रूरी है कि वो हैल्दी आदतों को अपनाए उन में से एक है सुबै पानी पीने की आदत अगर आपको सुबै पानी पीने की आदत नहीं है तो जल्दी डाल लेजिए क्यों क्योंकि इससे इतने सारे फाइदे मिलते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते सुब्ब पानी पीना हमारे स्वास्ति के लिए सबसे ज़्यादा फाइदे मन्द होता है कौन-कौन से फाइदे हैं आईए एक एकर के बात करते हैं नमबर एक, पाचन किरिया बहतर होती है, अगर आप सुबह उठकर पानी पी लेते हैं, तो ये आपके पेट में जाता है, आपका पेट पूरी तरह से खाली होता है, और पेट में जो भी फैट जमा होता है, जो भी आपके पेट के चारों और चर्बी होती है, उसको ये पिग लने का काम करता है, और आपकी पाचन किरिया को बहतर करता है, पाचन किरिया को अच्छा करता है, जिससे बोजन है, वो आसानी से, नमबर दो, शरीर की शफाई करता है, अगर आप सुबह खाली पेट पानी पी लेते हैं, तो इससे आपके शरीर की जो गंदगी है अंदर, उसको बाहर निकालने में आसानी होती है वो नरम हो जाती है जिससे आप क्यांतों की और पेट की अच्छे सी सफाई हो जाती है और सफाई होने की वज़े से आपका सरीर है वो रोगों से बचा रहता है नमबर तीन है रकत संसार में साइता देता है अगर आप सुबह उटकर पानी पी लेते हैं तो आपके सरीर में जो बल्ड सर्कुलेशन है खून का बाओ जो है वो शही तरीके से काम करता है मास पेशियों को अराम मिलता है नमबर चार वजन कम करने में मददगारे अगर आपके पेट के चारों तरफ बहुँ ज़्यादा चर्बी है आपका वजन बढ़ता जा रहा है और आप सोच रहें ऐसी एक तरीके के बारे में कि ज़्यादा कुछ ना करना पड़े वजन कम हो जाए चर्बी भी कम हो जाए तो आप सुबह पानी पीना सुरू कर दें क्योंकि पानी है वो आपके सरीर में मुझूद जो गंदे पदार थें उनको बाहर निकालता है और पुशक तत्वों को फेंच लेता है अवशोशित कर लेता है अगर आप वजन कम करना साथे हैं तो ये सबसे अच्छा तरीका है कि आप सुबह पानी पीएं नमबर पांच है दर्द कम करता है अगर किसी के सरीर में दर्द रहता है मास पेशियों में एंठन सी बनी रहती है जोडों गुटनों आदी में दर्द की समश्या रहती है तो आप सुबह पानी पीजिए इससे आपको काफी फाइदा मिलेगा इसके अलावा शुबह पानी पीने सी जो आपके सरीर का तनाओ है चीनता है वो दूरो जाती है आपका हर दे जिसे हम दिल कहते हैं वो अच्छी तरह शे काम करता है अगर किसी को गले में खरास सी रहती है ठका हुआ खुद को मैशूश करता है नाक भी कभी कभार बहने लगती है या खांसी सर्दी या नाक की ऐलर्जी लंबेश में तक बनी रहती है तो ऐसे लोगों को शुबह पानी जरूर पीना चाहिए क्योंकि ये इन शुबह समस्याओं का हल करता है इनको दूर करता है इसके अलावा अगर आप शुबह पानी पी लेते हैं तो पानी पीने से जिन लोगों को कभज की समस्या रहती है मल त्यागने में प्रेशानी होती है तो उनकी ये प्रेशानी दूर हो जाएगी कभज की समस्या दूर होगी कबस की समस्या नहीं होने देना चाहिए क्योंकि यह एक ऐसी बिमारी है जो अन्य रोगों को शरीर में जनम देती है शीदीशी बात है कि अगर आपके शरीर के अंदर जो गंदगी है मल है वो अधिक समय तक रहेगा तो आपके सरीर में कोई ना कोई बीमारी तो होई जाएगी इसलिए ये जो गंदगी है इसको जल्दी से जल्दी बाहर निकाल देना चाहिए इसलिए सुबह अगर आप पानी पीएंगे तो इसे त्यागने में आसानी होगी अब आप सोच रहे होंगे कि पानी ठंडा पीना चाहिए या फिर एक दम गरम पीना चाहिए या गुनगना पीना चाहिए तो पानी आप गुनगना पीएं इसके अलावा आपको अगर कोई दिक्कत ना हो तो आप जो पानी पी रहे हैं वो गुनगना पानी लें और उसमें आप आदा या एक निम्बू भी निचोड सकते हैं उसमें निम्बू का रस भी मिला सकते हैं इससे आपको वजन गटाने में काफी शायता मिलेगी इसके अलावा ये जो किडनी में पत्री होती है उसको दूर करता है और विटामिन C की मात्रा भी आपके सरीर में मि अगर आपको ये जनकारी काम की लगी है तो वीडियो को छोटा सा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद